वेलकम टुटे चैनल तो वही क्या हाल है आप लोगों के मौज मस्ती चल रहे है कि नहीं देखो वही मौज मस्ती होती है ना पढ़ाई में मज़़ा तभी आता है आज हम देखो मौज मस्ती की साथ पढ़ेंगे चाप्टर नमबर वन से विक्स का जिसका नाम है अंडरस्टै क्या इजी सा ललू-पलू चाप्टर है इसको 5-10 मिनट में फटाक से खतम कर देंगे तो टेंशन लेने का नहीं आप फटाफट शुरू करते हैं इस चाप्टर को और बहुत इजी तरीके से पढ़ रहे होंगे तो सबसे पहला टॉपिक अपना डाइवर्सिटी क्या होता ह डाइवर्सिटी का मतलब होता है अलग-अलग होना भिन प्रकार का होना इंडिया is a country of many diversity हमारे देश में अगर आप डाइवर्सिटी की बात करो बहुत सारी डाइवर्सिटी है हर चीज में यहाँ पे लोग अलग-अलग language बोलते हैं अलग-अलग तरह का खाना खाते हैं अ आपको इन ही नोट्स में मिल रहा होगा तो टेंशन तो लेनी ही नहीं है ना चक्ते फटे बले-बले हो जाएगी आपकी यह नोट्स यूज करके इसके बाद मैं आपको question answers भी करा हूँगा आप देखना एक एक चीज इन ही नोट्स से निकल के आएगी मैं promise करता हूँ चलो और कुछ दिनों बाद मतलब जैसे जैसे टाइम बीता वो एक social life जीने लगा social life नहीं के वो diversity और मतलब social life का मतलब क्या होता है सब की एक life in the sense एक society बन गई लोग रहने लगे दोस्ती हो गई रिष्टेदारियां हो गई शादी होने लग गई और यह सारी social life बन गई उसके सा human beings are social animals and thus cannot fulfill all their needs on their own तो इंसान क्या है एक social animal है यानि कि है तो वो जानवर बट वो social है उसको पता है कि society में रहना क्या होता है कैसी दोस्ती निभाई जाती कैसी रिष्टेदारी निभाई जाती यह सब उसको पता है तो इसलिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें है जो वो खुद स इसे फुल्फिल नहीं कर सकता अकेले रहके डिपेंड ऑन इच अधर और और आपके साथ 40-50 बच्चे और बैठे तो सब क्या है सब एक social नीड के तहत पढ़ रहे हैं पढ़ाई क्या एक social नीड ही तो है अगर नहीं पढ़ोगे तो भी तो जिंदा रहोगे ना कुछ खाप नहीं चीज़ है अब अलग-अलग social groups हैं जो humans के वहाँ पे अलग-अलग प्रकार की activities होती हैं जो किस पे depend करती हैं वहाँ का culture कैसा है वो कौन सी skill रखते हैं वो कौन सी जगे रहते हैं इंट्रेस्ट क्या है उनके और उनकी understanding क्या है वो क्या समझते हैं historical and geographical factor भी बहुत जादा influence करते हैं religion की diversity में region की और religion दोनों की तो region की diversity क्या होती है वहीं कहीं पे पहाड़ है तो वहाँ पे लोग अलग तरीके घर मना के रहते हैं अलग festivals मनाते हैं सब कुछ अलग होता है तो वहीं पे कहीं दूसरी जगे पे वहाँ पहाड नहीं है वहाँ स फेती होती है और जो फसल कटती है तो वहाँ पे festival मनाया जाता है तो अब मान के चलो इंडिया का एक एरिया है जहां पे मार्च में फसल कटती है तो वहाँ पे festival तब मनेगा वहीं पे कैरला है या कोई और जगे है जहां पे अगस्त में फसल कटती है तो वहाँ तब मनेगा तो इस वजह से हमारे देश में diversity है बट स्टिल हम सब unity के साथ रहते हैं historical and geographical factors we can understand this diversity better through case study of Ladakh and Kerala अब NCRT में इस पूरे chapter को समझाया गया है Ladakh और Kerala की case study से तो Ladakh हमारे देश का सबसे top most में बढ़ता है Ladakh is a desert in mountains in the eastern part of Jammu Kashmir आपको बहिए desert क्या बात कर रहे हैं गलत हांजी बट यह याद रखना desert मतलब वही रेगिस्तान नहीं होता desert मतलब cold desert भी हो सकता है snow desert desert कोई भी ऐसी जगे जहां कोई नहीं रहता उसे desert कहते हैं तो Ladakh में बहुत कम लोग रहते हैं इसलिए उसे desert कहा जाता है mountains के बीच में है जम्मू कश्मीर के eastern part में इतना पता होना चाहिए बहुत ही कम agriculture होता है यहाँ पे और possible ही नहीं है क्योंकि यह पूरा area ढखा हुआ है snow से people here keeps sheep and goat यहाँ के लोग क्या रखते हैं sheep और goat पालते हैं the goat in this region are special because they produce pashmina shawl अब यहाँ की जो goat होती है न वो बड़ी खास होती है क्योंकि उनकी जो wool निकलती है जो wool होती है उससे बनती है pashmina shawl जो के लाखों-लाखों में बिकती हैं वाई हमारे देश में इसलिए वो बहुत ज़्यादा पॉपल है the people in Ladakh sell pashmina wool to traders from Kashmir पashmina shawl are chiefly women in Kashmir तो Ladakh में जो goats पाली जाती है उनका wool लेके वो बेच दी जाती है कश्मीर के आदमियों को कश्मीर के जो trader हैं दुकांदार हैं और वो फिर वहाँ पे जाके उनसे wool से क्या बनाते हैं पashmina shawl बनाते हैं और आगे जाके उन्हें बेचते हैं बुद्धिजम रीज्ट तिबबत वाया Ladakh बुद्धिजम जो है न वो तिबबत पहुचा था Ladakh के थ्रू ही Ladakh में सबसे पहले follow किया गया उसके बाद तिबबत इसलाम वाज इंटर्डूच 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 अगो अग से लगबग 400 साल पहले यहां पर इसलाम धरम आया था और आज भी यहां पर मुस्ली पॉपुलेशन कौन सी है मुस्लिम है अब बात कते हैं केरला की केरला काउंस हमारे देश के साउथ वेस्टन कॉर्नर में है एकदम प्लेन है यहां कोई बरब बरब नीगरती इनफाक्ट गर्मी पड़ती है गजब की बात देखो इसके एक तरफ पहाड़ है और एक तरफ क्या है और नमबर अफ स्पाइसे लाइक पेपर, क्लॉव, कार्डमॉम यह सारे यहां पर उगाये जाते है Jewish और Arab traders यहां पर पहले वो लोग थे जो सबसे पहले आये थे People in Kerala, अब यह लोग आये कहां से यह याद रखना क्योंकि इसके just side में C है Kerala के इसलिए यह ship से आये थे, तो यह क्या है? Ship है, तो ship से आये थे People in Kerala practice different religion कुछ Judaism, कुछ Islam, कुछ Christianity, कुछ Hinduism, कुछ Buddhism यहां के लोग बहुत अलग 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 प्रकार के Follow करते हैं Religions Okay जी, the fertile land and climate are suited to growing rice और यहां का जो मौसम है, वो किसके लिए suit करता है, वो suit करता है चावा लोग आने को, कि बहुत अलग अलग आगे अलग, geographical मतलब के मौसम जो factors होते है The history of both regions have seen similar cultural influence but बात करें history की तो दोनो ही region में कुछ कुछ similar cultural influence है, दोनो ही region were influenced by Chinese and Arab traders, दोनो ही जगे पे Chinese और Arab traders आय थे history में It was the geography of Kerala which allowed for the cultivation of spices and the special geographical location of Ladakh and its wool that drew traders to these regions, अब देखो, बहुत ही अजीब और ऐसी बात है, दोनों भाई देखो एकदम opposite कोने में है हमारे देश के but still दोनों में एक चीज similar है कि एक ऐसी चीज है जो बस इसी जगह पर मिलती है, जैसे Kerala में आप देखो, तो spices वहां के बहुत ज़्यादा popular है और वहीं पर Ladakh में बात करो तो यहां की wool बहुत popular है तो है न, यह similarity हो गई अब बात करते हैं, unity in diversity हमारे देश में जो है, diversity बहुत है, but still हम unity में रहते हैं India's diversity has always been recognized as a source of its strength, हमारे देश की diversity कभी हमारे लिए problem नहीं बनी बलकि एक strength बनी है When the British ruled India, women and men from different cultural, religious and regional backgrounds came together to oppose them, जब जो British आये थे न, और उन्होंने इंडिया को rule करा था तो आदमी और और ओरतें, चाहे वो किसी भी धर्म की हो किसी भी culture की हो, किसी भी region की हो सब एक साथ खड़े हुए थे और उन अंग्रेजों को मार भगाया था हमारे देश से बाहर, है न, तो इसी positive note के साथ हमने chapter कर लिया है खतम और फटाफ़ट कमेंट करके बता दो आपको chapter कैसा लगा, वीडियो मस्त लगी हो करते रही है